एलो एवर्वान वेल्कम बेक तो मार यूट्यूब चैनल लास्ट वीडियो में हमने लॉन किया था हाउ तो आज हम लॉन करेंगे हाउ तो रिमूफ फेक नेल्स तो भी ना कोई टाइम वेस किये स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो फेक नेल्स रिमूफ करने के यहिसली है चैनल कोई बीडियो तो में इसमंस को इन धर अन्त लेंगे होजा जादा घरबनी लेना हमको सिफ माइल्स को फाइर्डबो refट लेन है और इसके अनल हम अब किसी टौल से अपने अपने मिनिट्ट कर लेंगे पिने हेंज को क्लीण करने के बाद हमको ऐसा कोई भ अभी मैं अपने खुद के नेल्स रिमूफ कर रही हूँ, जब भे आप किसी और के नेल्स रिमूफ करो, तो आपको make sure करने है कि आप टिप को ऐसे पकड़ लो, नेल बेट को ऐसे पकड़ लो, ताकि आपका जो natural नेल है, उसको कोई हाम ना हो, मैंने कुछ इस तरीके से अपने नेल्स को होल्ड कर लिया है, और इसको बिल्कुल साइट से धीरे-धीरे, मैं अंदर की तरफ नेल को insert करूंगी, थोड़ा सा इस साइट से और थोड़ा सा मैं इस साइट से करूंगी, इस साइट से उतारने के बाद हमारा जो नेल है, वो इजिली उतर जाएगा, अब इस सारे नेल्स रिमूव हो चुके हैं, ये लास्ट टेप नहीं है, इसके बाद जो आपकी यहाँ पर फैवेक लगी है, इसको हम एक फाइलर की हेल्प से रिमूव करेंगे, फाइलर मैंने लास्ट वीडियो में चलाना सिखाया था, अब इस सारे नेल्स फाइल हो चुके हैं, हमें एक बॉफर की हेल्प से नेल्स को बॉफ कर लेना है, इसके बाद हमको टॉप कोट लगाना है, मैं एमिजल कंपनी का ले रही हूँ, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो, आपको अपना ब्रश एम्टी ही लेना है, ज़्यादा भरा हुआ नहीं लेना है, आपको लगाने के बाद आपको यूवी लैंप में अपने इल्स को 60 सेकंड्स के लिए क्यूर करना है, 60 सेकंड्स के लिए क्यूर होने के बाद जो लास्ट चैप है, वो है ये क्यूटीकल ओयल का, क्यूटीकल ओयल भी मेरे पास एमिजल कंपनी का है, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो, जो क्यूटीकल ओयल है वो हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करता है, अगर हमारे क्यूटीकल में कहीं से भी फाइलर ने कुछ हाम कर रहा है, तो गाइस क्विटी के लए लगाने के बाद फेक नियल्स रिमूवल का प्रोसेस होता है कमप्लीट वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन क्लिक कर देना ताकि आपको notification लेटेस्ट वीडियो की मिलती रहे और comment में बताना कि आपको next वीडियो किस topic पे चाहिए Till then stay tuned, bye bye UV lamp में अपने nails को 60 seconds के लिए cure कर लें बहुत घरम लगा है